नमस्कार साथियों स्वागत है आपका अपने ही योटोब चैनल बीरू अकाइट भी पर डियर बात करेंगे जो केबियस रिजल्ट का 2023 में आखिरकार इतना बिलंब क्यों हो रहा है चात्रों के बारवार कमेंटार हैं कि सर जो केबियस का रियल्ट है वो कब तक आएगा इसकी फाइनल एंड रिवाइज एंसर की कब तक रिलिज होगी इंटर्व्यू का जो प्रोसेस है वो कब से रन में किया जाएगा बात करेंगे पूरी तरीके से कम्प्लीट एनलसेस में बात करेंगे प्रात्मिक सिच्छक भरती को लेकर के पी एबी की एक रिपोर्ट आई है और कहीं ना कहीं इस पे पूरे देश की हर राज्यों की जो सिच्छा विवस्ता की पूल खोली गई एडियर आईए आपको एक एक डाउट से रूबरू करवाए देते हैं इडियर पहले आप देख सकते हैं के बियस में क्यूं आखिर रेजल्ट में देरी हो रही है इस तरीकी की कई गड़वडिया आपको देखने को मिले थी कि अमरसर में चल रही थी परिच्छा पानी पत से हल करा रहे थे प्रशनपात्र 5 की रफ्तार आपने देखा था कि जब केड़ियस की परिच्छाएं चल रही थी तब रिवोट के बाध्यम से सेंसर के माध्यम से काफी जादा जो परिच्छाएं हैं उसमें हैकर की एक्टिविटी काफी जादा थी इस तरीके की नियूज आपने ह लेकर साल हुआ प्रशनपात्र देखे डियर इन सभी के वीच में जो केंद्री विद्याले संगठन है उसने आई फोर सी के तहट इसकी जाचारम भगरवाई है निश्चित तोर पर जो पेपर में गलबड़ी आई हैं धांदली की खबरें आई हैं उन सभी को देखते है देवेंद्र गुमार दिवेदी जी कि देखिए अभी केंद्री विद्याले परिच्छा में जो सिच्छकूं के दवारा कुछ हेर फेर की लिप्ता पाई गई है और इसलिए अभी जो CBT टेस्ट यानि की कम्प्यूटर बेस्ट इक्जाम हुआ था उसके रिजल्ट में और फाइनल एंसर की में थोड़ा समय लगेगा क्योंकि जो इसकी जाच है वो I-4C के तहट की जा रही है और जो गडबड़ी करने वाले लोग हैं कहीं ना कहीं उनको पकड़ने की पूरी तयारी या पूरा प्रयास किया जा रहा है निश्चित तोर पर जो परिच्छाओं या सबक नहीं मिलेगी तो वो हर परिच्छाओं में इस प्रकार की जो बड़ी धान्दलियां हैं लगातार करते आएंगे और पढ़ने वाले छात्र का इससे कहीं ना कहीं हानन होता है तो केंद्री विद्द्याले संगठन क्या अभी ना रिजल्ट आएगा ना उसकी परिच्छा की रिलीज होगी रिजल्ट रिलीज होगा फिर केंद्री विद्द्याले जयदा समय नहीं देगा आप लोगों को इंटरव्यू की प्रप्रेशन करने के लिए बात कर लेते हैं अगली ख़बर की तो अगली ख़बर आप देख सकते हैं समग्र सिच्छा की पी पी की बैठक में आपड़ों का खुलासा हुआ है यहां पर साफ साफ आप नीचे की लाइन में देख सकते हैं उत्तर प्रदेश के 41 थीसदी प्रात्मिक स्कूल और 42 थीसदी उच्छ प्रात्मिक स्कूलों में सिच्छा का जो अनपात हैं वो बूरी तरा बिगड़ा हुआ है निश्चित तोर पर जो योगी सरकार हैं वो लगातार कह रहे हैं कि हमारे आहनुपात सवानुपात एकदम सकते हैं लेकिन पी एबी की रिपोर्ट की खुलासों के द्वारा यह जरूर कहा रहा है उत्तर प्रेश में कितने पदरिक्त हैं यहां पर पूरी तरीके से हर र योग का गठन है उसको वो लगातार रन में कियो हुए है उसके बाद आप वो प्रात्मिक सिचक भरती देखने पड़ेगी क्योंकि लोग सभा का चुनाओ लगा हुआ है इसी यवज में एक निश आटिकिल आप देख सकते हैं यहां पर लिखा हुआ है सरकारी सिचकों के खाली पदों का जो वेवरा है वो लगातार तलब किया जा रहा है लोग सभा चुनाओं से पहले सिचकों की बड़ी भरती होगी दरासल यह निश पहले की है लेकिन मैं आपको बता दूँ यह निश एकदम सक्ति सावित होगी दो हजार चौबिस में लोग सभा चुनाओं क के माध्यम से की जाएगी क्योंकि सिचक भरती के लिए आप देख रहे हैं धरना प्रदर्संस हो कोड का दरवाजा हो पी एबी की रिपोर्ट हो हर जगा से सिर्फ एक ही बात निकल करा रही है कि जो छात्र सिचकों का अनुपात है वो पूरी तरीके से विफल है फेल है और कहीं ना कहीं इसके लिए सरकार को नई प्रात्मिक सिचक भरती उत्तरफ देश में हर हालत में करनी होगी तो आप लोग अपनी तयारी को गत देती रहिए ऐसा नहीं है कि भरती नहीं आएगी भरती जरूर आएगी 2024 के पहले लोग सबाचुनाओं के पहले सरकार जरूर भर करती देकर के उपट बैंक भुनाने की कोसिस करेगी लेकिन अगर आप KBS के रिजल्ट का वेट कर रहे थे तो थोड़ा भी देर लगेगी इसकी जाच I4C के तहत की जा रही है जो गड़बाडिया सामने आई हैं उन सभी को कहीं ना कहीं नकाब पोस्ट करने की तयारी उम्मीद करता हूँ सारे डाउट क्लियर होंगे कोई सवाल रह गया है कमेंट बॉक्स में छाप दीजिएगा इसी तरह की सटीक और आथेंटिक एनल एसेस के लिए चैनल से तुरंत जुडिए सबस्क्राइब करिएगा फिर मिलेंगे एक और अपडेट में तब तक के अब यू गाइज वन दे मात्रम